जब भी हमारे घर कोई मेहमान आते हैं तो हम ये सोचते हैं कि हम क्या स्पेशल बनाएं। कभी हम मटर पनीर बनाते हैं या फिर हम कुछ ऐसी चीज़ बनाते हैं जो कि छोले हो गए, पहले से प्रिपेयर करनी पड़ती है। तो आज मैं आपको एक ऐसी Recipe बताने वाली हूँ bharwa shimla mirch की, और वो इतनी अच्छी आप मेहमानों के सामने सर्व करिए, जल्दी भी बनती है, बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी भी होती है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ इसे किस तरीके से बनाना है।
इसे
भरवा बनाने के लिए हम सबसे पहले इसे ऊपर की डंठल जो होती है उसे कट कर देंगे और अंदर जो बीज होते हैं उनको भी निकाल देंगे। कुछ लोग हाफ कट करके भी बनाते हैं, पर उससे मसाला बाहर निकलने का डर रहता है, लेकिन ये जो तरीका होता है ना, इससे बहुत अच्छे से शिमला मिर्च चारों तरफ से कुक हो जाती है और मसाला भी बाहर नहीं निकलता। और जो इसका टॉप है वो मैंने रख लिया है, वो बाद में ऊपर से कवर करने के काम आएगा। तो यहाँ देखिए मैंने शिमला मिर्च को खाली कर लिया है, इसे एक साइड रख देते हैं। अब हम जो स्टफिंग डालेंगे इसके अंदर aloo की, हम उसे बना लेते हैं। आप चाहें तो पनीर की स्टफिंग भी डाल सकते हैं इसके अंदर, लेकिन पर्सनली मुझे aloo की स्टफिंग बहुत ही अच्छी लगती है इसके लिए। तो स्टफिंग बनाने के लिए मैंने aloo बॉईल करके रख लिए हैं। अब एक पैन में मैंने यहाँ पर सरसों का ऑयल डाल लिया है। सरसों का ऑयल जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ज़ीरा डालेंगे। क्या आप जानते हैं कि सरसों के तेल को अच्छे से गर्म करना ज़रूरी होता है ताकि उसमें से धुआं उठ जाए और उसे कच्ची स्मेल उसकी निकल जाए। तेल गर्म होने पे मैंने ज़ीरा डाल दिया है और साथ ही मैंने यहाँ पर बारीक कटी हुई प्याज भी डाल दी है। प्याज को मैंने स्लाइस कट किया है, आप चाहे तो क्यूब्स में भी छोटे-छोटे क्यूब्स में कट कर सकते हैं। जैसे ही प्याज सोते हो जाएगी उसके बाद मैं इसमें टमाटर डाल दूँगी। हरी मिर्च का यूज़ मैंने इसमें नहीं किया है क्योंकि हरी मिर्च शिमला मिर्च में थोड़ा सी चरचराहट होती है, तो इसलिए मैंने अलग से लाल मिर्च नहीं डाली है। पर्सनली हम बहुत ही हल्की मिर्चें खाना पसंद करते हैं। तो यहाँ जब अनियंस हो जाएंगी कैरमलाइज्ड, तो उसके बाद हम इसमें अपने टमाटो डाल देंगे। टमाटो के साथ यहाँ पर नमक भी डाल दें जिससे कि टमाटो का जो जूस है वो रिलीज़ हो जाए और जल्दी से दोनों अच्छे से कुक हो जाए। यहाँ देखिए टमाटो अच्छे से कुक हो चुके हैं। अब मैं इसमें अपने सूखे मसाले डालूंगी। सूखे मसाले में मैंने यहाँ पर सिर्फ धनिया पाउडर डाला है और साथ ही डाला है लाल मिर्च पाउडर और हल्दी। नमक हम पहले डाल चुके थे तो इसलिए नमक मैंने दोबारा में नहीं ऐड किया है। आप थोड़ा सा पानी डालकर इसे भुनने रख देंगे क्योंकि अगर पानी नहीं डालेंगे तो मसाले हमारे जल सकते हैं। अब इसे तब तक भूनना है जब तक कि हमारा जो मसाले का ऑयल है वो सेपरेट नहीं हो जाता। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड करा है जिससे कि बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा। मसाला हमारा भुनकर रेडी हो गया है। अब इसमें मैं अपने उबले हुए aloo डाल दूंगी। Aloo यहाँ पर मैंने अच्छे से उबाल के रख लिया है, इसमें डालेंगे और मैशर से अच्छे से मैश कर देंगे। अगर कोई छोटा पीस या बड़ा पीस रह भी जाता है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। इसे अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लिया है और एक तरफ ठंडा होने रख दिया है। दूसरी तरफ हमने शिमला मिर्च को भी रेडी कर लिया था, तो अब हम इसको स्टफ़ करते हैं। जो ये aloo की स्टफिंग है ये मैंने 10-15 मिनट के लिए रख दी थी, उसके बाद ये थोड़ी सी ठंडी हो गई है। तो जो मेरी दो शिमला मिर्च है उसमें मैं इसको स्टफ़ कर दूंगी। अच्छे से मैं चम्मच से दबा दबा के खूब सारा भर रही हूँ। तो ये जो aloo की स्टफिंग थी ना जो हमने बनाई थी वो दो शिमला मिर्च में अच्छे से आ गई। तो इस तरीके से हम दोनों शिमला मिर्च अपनी रेडी कर लेंगे। शिमला मिर्च तो हमारी रेडी हो गई है स्टफ़ होके अच्छे से। अब मैंने एक पैन ले लिया है। पैन मैंने ऐसा लिया है जिसमें कि दोनों शिमला मिर्च मेरी अच्छे से चारों तरफ से सिक सकें, खुला खुला पैन।
अब एक बार फिर से मैंने इसमें सरसों का तेल डाला है। जैसे सरसों का तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद मैं इसमें shimla mirch अपनी रखूँगी और shimla mirch को चारों तरफ से घुमा घुमा कर सेकना है ताकि कोई भी shimla mirch का पार्ट जो है वो कच्चा नहीं रह जाए। साथ ही मैं इसे ढककर भी नहीं सेक रही हूँ क्योंकि ढककर जब सेकते हैं तो थोड़ी सी सोगी हो जाती है shimla mirch, वो अच्छी नहीं लगती है। अगर हम इस तरीके से खुला सेकेंगे ना तो वो चारों तरफ से सेकेगी और थोड़ी सी क्रंची उसमें वो आएगा फ्लेवर टेस्ट, वो बहुत ही अच्छा लगता है। यहाँ पर मैंने ये वाली क्लिप की रिकॉर्डिंग थोड़ी सी फास्ट कर दी है ताकि आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं हो और आपको प्रॉपर दिख जाए कि मैंने किस तरीके से घुमा घुमा कर सेका है। तो यहाँ हमारी shimla mirch बिल्कुल रेडी हो चुकी है सीख कर और बिलीव मी बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी बनी थी। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार आए ना तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक भी करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करिए, क्योंकि आपकी इस चैनल पे बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मिलती रहती हैं, weight loss tips and drinks मिलते रहते हैं। साथ ही ये दोनों वीडियो देखना बिल्कुल नहीं भूलिए। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you for watching.